पिगना हर्ता श्री गणेशा, श्री गणेशा, श्री गणेशा अब तो आप सबको प्रभू श्री गणेश छी के अनुकम रोप का उचित परिचयत पराफ्त हो गया तो अब मेरे साथ कहिए ओम गण गण पते नमहा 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 बस बस वालक बस तुम कहते हो के परम भ्रम है वो जिनके उपर संपोर्ण संसार का भार है तो क्या उनके पास इतना समय है कि तुमारी जैसे तुच्छ कीड की प्रातना सुनकर तुमारी पुकार सुनकर तुमारी रक्षा करने के लिए आएगा हाँ वो अवश्य सुनेंगे मेरी पुकार उनसे किसी का भेर नहीं चिपा चाहे वो देव लोग वासी हो या साधर और धर्ति वासी जियू बड़ा हो या छोटा साब उनके लिए समान है इसलिए वो मेरी भी पुकार सुनेंगे जैसे उन्होंने एक मेंडक दमपती की सुनी थी और प्रभू का नाम लेने मात्र से उन दोनों का उत्तार भी हुआ बालक, मेंडक मेंडकी की कथाएं तुम जैसे बालक को ही सुहाती है हमारे पास इस सबका समय नहीं है सुरा पदमन, इसे नहीं असुर माता, ये मात्र कथा नहीं प्रभूश्री गणी शी की लीला है जो सभी जीवों को आस देती है माता, अपनी अंति मेंच्छा पूर्ण कर लेने दीजिए इसे धन्यवाद एक बार एक मेंडक दमपती एक कुए के मुंडेर पर बैठे थे मेंडकी प्रभूश्रे गणेश जी के नाम का उचारन कर रही थी किन्तु उसके पती को ये नहीं भाया क्यूंकि उसके अनुसार एक पत्नी की निष्टा मात्रा उसके पती के लिए ही होनी चाहिए तो पती के टोकने पर मेंडकी ने प्रभू का नाम लेना रोब दिया किन्तु जैसे ही मेंड़की ने प्रफु का नाम लेना छोड़ा आंधी और वर्षा होने लगी आकास से विद्ध्युतिया तरंग कुए के हुंडेर पर गिरी और वो दोनों कुए में गिर गए वर्षा निरंतर होती रही फिसलन के कारण वो दोनों उपर भी नहीं चड़ पा रहे थे और दूसरी और एक जल सर उन्हें निगलने की ताक में था उनका जीवन संकट में था मेंधक तो बचने की आशाच छोड़ चुका था किन्तों मेंधकी को अभी भी अपने प्रभूश्री गणेश जी से आस थी और तब उसने मेंधक से अनुमती मांगते हुए कहा स्वामी मुझे प्रभूश्री गणेश जी का नाम लेने दीजिए लाचार मेंधक ने मेंधकी का निवेदन स्विकार कर लिया और मेंधकी तभो के नाम का जाब करने लगी और उधर उस सर्फ ने भी अपना मुख खोल कर वार किया और तब जैसे यह सर्फ उनके निकट पहुचा कुए मेंधक ने तो भाईवी दोकर अपने नेत्र बंद कर लिये किन्तों मेंधकी को अपने प्रभू पर इतना अटूट विश्वास था कि उसे लगा कि वो प्रभ मेंधकी ने कहा प्रभू दयानी दान श्री गणेशजी ने उनकी रक्षा की इन्तों मेंधक को तो प्रभु पर विश्वास नहीं था तो वो बोला ये तो एक मातर साही योग है वास्ताव में हमारी रक्षा तो इस व्यक्ति ने कीई है जिसने इस पात्र को जल में डाला और हम दोनों को बाहर निकाला इसलिए तुम्हारे गणेशी में विश्वास व्यर्थ है तो अब यदि तुमने अपने पती के अवग्या की तुम अपने पती का अपमान करने का अधरन करोगी उसके पती की बात सुन कर मेंधकी सहम गई और शान्त हो गई किन्तु जिस जल में वो थे वो खोलते हुए उस जल के पात्र में डाल दिया गया इस नए संकट से गिरने पर वो उससे निकलने का कोई प्रयास करते उससे पहले उस पात्र को ढग दिया गया अब तो बच्चाव का कोई मारगी नहीं था तो मेंधक ने उस पर कटाक्ष करते हुए का तुमारे आस की आधर प्रभुश्री गनेश जी कहा है तो मेंधकी ने उत्तर दिया आपने ही मुझे प्रभुश्री गनेश जी का विचार करने से या नान लेने से रोग दिया है स्वामी तो मैं उनका स्मरण कैसे करूँ जीवन और बृत्यों के बीच अधर में लटके मेंधक को और कुछ ना सूजा तो उसने कहा तो लो मैं अनुमती देता हो लो उनका नाम और हमें यहां से निकालो किन्तु मेंधकी ने कहा यदि मैंने ऐसा किया तो आप मुझे प्रभु का नाम लेने से कदापी नहीं रोकेंगे मेंधक के पास तो कोई और चारा था ही नहीं तो उसने मेंधकी का प्रस्ताव स्विकार किया और नविन आशा और उत्सा के साथ मेंधकी फिर से प्रभु का नाम लेने लगी बस मेंधकी द्वारा प्रभु का नाम लेने की देर थी कि जल का पातरा जल के उबलने से कमपीत होने लगा और फिर अचानल तूड़ गया और जल बिखर गया और मेंधक और मेंधकी फिर से मुझत हो गए जेस प्रकार वीगन हर्ता श्री गणेश जी का नाम देने से उन दोनों की जीवन की निराशा आशा में परिवर्तित हो गई उसी प्रकार यदि कोई भी जीवन की किसी विकट समस्या से जूचकर धिराशा के समुद्रा में डूब रहा हो तो अपने बीतर की आशा को जगा कर रखना चाहिए फिर स्थिति कैसी भी हो भूकम भवंडर महामारी या कोई और जटल समस्या सबके निवारन का आधार मन की आशा है क्योंकि जा आशा है माँ प्रभू श्री गणेश जी साथ है और मेरी क्या आशा है ये भी सुन लेजे मेरे प्रभू कार्ति के मातर मेरी रक्षा के लिए नहीं अपितु कुटिलता कपट दुरुष्टता और धर्म का अंद कर धर्म की स्थापना के लिए भी यहां आएंगे और जब तक आश है तब तक श्वास है और जब तक मेरे प्रभू श्री गणेश जी मेरे साथ है तब तक ना कोई मुझसे मेरी आश चीन सकता है ना मेरी श्वास जयंत की भक्ति और प्रभू कार्तिके की शक्ति पर विश्वास रखिये देवराज कि अपना व्रत संपन्न करने के उपरांद वो स्वयम उसे मुप्त कराएंगे कि अजय स्वामी पार्ति के पर होन विश्वास है पर्धन को जिकनेश्ची क्या विए प्रेनाम प्रभू, प्रेनाम माता, काल्यान, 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 पुत्री, भक्ति भाव और निष्ठा, तुम दोनों में ही हमारी आशा से कहीं अधिको, हम अत्यांत प्रसन है, पुत्री, तुमने वो उधारण दिया है, जो अतुन्नी है, भक्त के रुप में आपार भक्ति की, जीवन साथी के रूप में हर शन उसका साथ दिया, और तभी सैयम और ध्यान में रह कर भी कार्थिके, अपनी पूजा पूल कर सका, जो उसकी साध्याद, और एकागर्दा, और तुम्हारी अनुपंभक्ते का प्रमान है, किन्तु पुत्री, अभिपाशु पतास्तर प्राप्त करने के लिए, एक अंतिमुत्तर देना श्येश है, जिस प्रकार अब तक की आत्रा में तुमने एक श्रेश्ट संग्ली होने का उधारन प्रस्तुत किया है, तो क्या उसी प्रकार तुम उसकी स्थान पर रहेकर इस प्रशन का उतर दे सकोगी? बता सकती हो, शिव और शक्तिता तु क्या है? तुम्हारा उच्चितुत्तर ही उसे पाशु पतास्तर पाने में सफल कर सकेगा, अन्यथा उसकी संपून यात्रा और उसकी साधना विफल हो जाएगी, मेरे कारण स्वामी विभाई हो, यह नहीं हो सकता, कधा भी नहीं. स्वामी के स्थान पर आपके प्रश्न का उतर मैं अवश्य दूंगी. शिव और शक्ति तत्व क्या है? शिव और शक्ति एक दूसरे से विलग नहीं है. शिव तत्व में शक्ति और शक्ति तत्व में शिव समाहित है. निश्क्रिये या शान्त होने पर वो शिव तत्व हैं और शक्रिये अत्मागतिशील होने पर शक्ति. और ये दोनों सैयुक्त रूप से ही स्विष्टी की उत्पत्ति उसके पालर और उसके विले के नियंत्रक हैं. और स्विष्टी के निर्मार उनका पालर और विनाश की ले इसी प्रकार गतिमान भेती हैं. जिस प्रकार जब तक हाथ पेड से तोड़कर भल जिववा तक ना ले जाये तब तक प्राणी को उसके स्वात का पता नहीं चलता. उसी प्रकार शक्ती गतिमान होकर शिवको संसार के प्रति उनके हृदे में भाव जगाती हैं. और फिर दोनों के परस्पर सहयोग से संसार भी गतिमान होता है. उसी प्रकार मेरे सहयोग से स्वामी की पूछा भी पूर्ण हो रही है. जिसे प्रभु महादेव का प्रश्न स्वामी के लिए था और मैं उत्तर दे रही हृई हैं. ठीक उसी प्रकार अटूट और परस्पर हैं. शिव और शक्ती का तत्व और संबन्ध. शिव और शक्ती के भाती पती और पत्नी भी अभेध हैं. और एकाकार होकर नई रच्ना का दिर्मार करते हैं. आगे बढ़ते हैं. यही शिव शक्ती तत्व है. पुत्री तुमने ना केवल पती पत्नी के पावन संबन्ध, ना केवल शिव शक्ती के देवे बंधन को समझाया है. अपी तू इस अंतिम परिक्षा में भी पुत्रकारती के को सफल बनाया है. अब वो पाशुपतास्त्र पाने और उसे धरम युद में उसका प्रयोग करने के लिए सरवतायोग यह है. पुक्त करना है. क्द astronauts कि झार कि एंगें बव्र नह भुन लवषी बाइस उन लवषे बाइस पुट्र अब तुम मेरे शक्ति दण और पशुपतास्त्र अड़्थात शिव और शक्ति दोनों के ही अस्रों से संपन और इसका श्रे देव सेना को भी जाता है माह, पिताश्री, आपके इस पुत्र पर आप दोनों की इस किरपा खे लिए आपको कोटी-कोटी धन्यवाद अब आप दोनों मुझे यह आशिष दीजे कि मैं अपना करता भी पूर्ण कर सबूँ सभल भपा पुत्र हमारा आशिष सदा तुम्हारे साथ है कि तुम धर्म का प्रतीव बन धर्म का नाश करूँ ब्राटा आप इसी का वार्ण का नाश कर दोनों विचार कर रहे है ना कि यहां क्या और कैसे हुआ यह तो आपकी परमभक्त कुमारी देव सेना जी की भक्ती के चरम का ही परिणाम है विकट परिस्थितियों में भी सभी कश्ट स्वयम सहकर उन्होंने आपकी पूजा आपकी व्रत में कोई कमी नहीं आने दी सर्व प्रथम आपकी पद चिन्हों पर चलकर उन्होंने आपके समान तीर्थ यात्रा पूर्ण की अर्थात प्रथम वचन किसी भी व्रत या उक्वास में समान का की भागीदारी निभाना फिर यहां पहुचने के उपरां आपके व्रत का सम्मान करते हुए प्रत्येक पग पर आपकी सहायक बनी ये तो दूसरा वचन था, एक दूसरे के प्रत्येक चुनाओं का सम्मान करना आपकी पूजा के हर चरण में आपके साथ रही और आपके लिए एक उचित स्थान का निर्मान किया जो तीसरा वचन था, एक दूसरे की आवश्चक्ताओं और सुक का ध्यान रखना और जब आप ध्यान में लीन थे, तो आपके स्थान पर उन्होंने आपकी पूजा संपन की चौथा वचन, प्रत्येक अवस्था में एक दूसरे के दाइट तो निभाने में साथ देना माता मुझे आशेवात दीजे, तो नहीं ये पूजा संपन कर सको और पांच वावचन है, एक दूसरे से विमर्ष के बिना कुछ नहीं करना इतना ही नहीं ब्राता, मुस्लाधार वर्षा में भी उन्होंने आपके व्रत, आपके द्यान को ही सर्वो परिमाना जलधारा को आप तक पहुँच कर आपका द्यान भंग नहीं करने दिया सदैव एक दूसरे का सम्मान करना, किसी भी कारणवश एक दूसरे का अपमान कदा भी नहीं होने देना तुमने मेरे लिए इतना कुछ किया, मैं उसका धन्यवाद कैसे करूँ धन्यवाद कैसा स्वामी, हैंगी तु बस अपना कर्तव भी निभाया अश्चरे, एक पत्नी विवाह के बंदनों में बंद कर भी जो कारे नहीं कर पाती तुमने तो उन्हीं वचनों को निभा दिया है, अब इसका क्या अर्थ समझो में कदाचे तब भाभी मा से भ्राता विवाह की बात करेंगे आप इसे मेरी श्रता कहे या सेवा, ये तो आपके उपर है स्वामी किन्तु मैंने जो किया, वो तो अटूट भक्ती से ही प्रिरित्ता और मुझे आशा है कि जिस प्रकार मेरे हृदे ने आपको सुविकार किया उसी प्रकार आप भी मुझे सुविकार करेंगे आपने मेरे लिए जो कुछ भी किया है, मैं उससे बहुत प्रभावित हूँ और आपको धन्यवाद भी करता हूँ मैं आपको सुविकार करता हूँ अपनी प्रिय भाक्त के रोप में मैं अपनी कृतक गिता व्यक्त करने के लिए और बहुत कुछ कहने का इच्छूखू किन्तु अभी मैं अपना ध्यान कहीं भी भटकने नहीं दे सकता क्योंकि अभी मेरा कार अधूरा है मुझे अभी अधर्म का नाश करने और अधर्मियों को दंडित करने का कर्तव भी भी ने भाना है अधर्म का नाश करने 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 का नाश प्रणाम देव गुरु प्रहस्पती जी कल्यान हो आप जब देव सेनापती कुमार कार्दीगे ने पशुपतास्तर प्रप्राप करे लिए तोने युद्ध के लिए परस्तान गारे में तनिक फिलम नहीं करना जाएं देवराज सेनापती बीरभा देव गुरु ब्रैस्पती जी के आदेश का पालन करने के लिए तैयार हो जाएए और स्मरण रखिए ये युद्ध कठे न अवश्य होगा किन्तो इस युद्ध को हम सभी युद्धाओं को मिलकर संपोन साहस शक्ति और अटोड विश्वास के साथ लगना है और इसके लिए हम अभी इसी शन महेंद्रपुरी की ओर प्रस्थान करेंगे मूर्ख समझने की भूल कर रहा है मुझे ये बालक भेद जानने के लिए भेदिया छोड़ दिया ताकि हम यहां इसमें उल्जे रहें और वो वहां युद्ध की तयारी कर यहां पहुझ भी जाए किन्तु मैं ऐसा कदापी नहीं होने दूँगी मा मुझे अनुमती दूँ मैं अभी इसका अंत कर देता हूं नहीं ये कारागार में रहना चाता है ना तो एसे ऐसे भयंकर कारागार में भेजूगी जहां होने वाले कष्ट की ये कल्पना भी नहीं कर सकता और जहां तक उस कारतिके का प्रशन है तो मैं जानती हूं कि उसके साथ क्या करना है अइएबाव उसकेistes कि मारी जट Quran, एसी हाँ झाओर को का कारगार चाली कि भी और सकते हूं राधा मुझे आग्या दें मैं यहां से महेंद्र पूरी तक अपनी सूर से पुल बना दूंगा जिससे हमारी से न वहां तक पहुँच सके प्रभू देव सेन आगय बढ़ने को तयार है हाँ देव सेना पती हमारी सेना युद्ध के लिए तैयार है इन्तु पुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे आप किसी की प्रतिक्षा में है नहीं देवराज हमें इसी शन कूच करना चाहिए प्रणाम प्रभू ओ तो ब्राता भावी मा के ही प्रतिक्षा में थे प्रभू मा के अनुसार यूद के लिए प्रस्थान तिचे तिलिक के उपरांध ही करना चाहिए यह सौपा के मुझे प्रतान करने की कृपा कीज़े तोरे नैना मोरे नैना दोनों के है एक नैना तोरे नैना मोरे नैना दोनों के है एक नैना तोरे नैना मोरे नैना दोनों के है एक नैना तोर नैना, मोर नैना, दोनों के है एक नैना यदि आप मुझसे प्रसन होकर मुझे अपनी पत्ती की रूपे स्विकार करने के लिए तैयार है तो आप चानियों से पहले एक बार मुझे आवश्य देखेंगे यह क्या, प्रपुमे तो चाति मुझे देखा ही नहीं खड़े क्यों हो, जाओ और जाकर उस कार्थ के और उसकी सेना की सूच ना लेकर आओ मझे विश्वास है, आप मझे निराश नहीं करेंगे प्रभु, एक बार आवश्य मुडेंगे, देखेंगे मुझे वो मुड क्यों नहीं रहे, पुझे देख क्यों नहीं रहे, क्या मेरी यह आशा, यह आशा बच जाएगी मयोर जी रपु तु अपने वाहन मयोची पर सुवार भी हो गए, वो मुड क्यों नहीं रहे, मुझे देख क्यों नहीं रहे युद्ध ही दुष्टता के अंत का अंते मुपाय है, तो अब वही करूंगा मैं, किन्तु अधर्म, अनाचार को रोके बिना, अब मैं भी नहीं रुकूंगा बाभु सुपरवन्यम कार्थिके अस्वावी की, जय बाभु सुपरवन्यम कार्थिके अस्वावी की, जय भाभी मा के मुख पर ऐसी चिंता जिस प्रकार प्यास लगने पर, जल की एक बून भी अम्रित के समान होती उसी प्रकार स्ने संबन, स्ने युक संकेत की एक जलक भी मन को त्रिप्त कर देती देव सेना कितने समेस, कितने अधीरतास, पुत्र कार्थिके की, एक स्ने युक त्रिष्टी की प्रतीक्षा कर रही यदि वो भी उसे प्राप नहीं हो, तो उसका प्रेम भरा रद फुर्चा जाएका भावी मा के हिर्दय को निराशा का सामना नहीं करना चाहिए वो मेरी भावी मा ही नहीं, स्वयम देवताओं की सेना की शक्ती देव सेना है जिनसे देव सेनिकों को शक्ती और उर्जा प्राप्त हुई है इसलिए यदि वो निराश हो गई तो युद्ध के लिए प्रस्थान करने वाली संपूर्ण देव सेना निराशा के भवर में डूप जाएगी नहीं देख रहे है प्रभू हाँ मुशक जी उनकी दृष्टी तो उनके लक्ष पर ही डिकी है उन्हों नभी भी नहीं देखा भावी मा को पुत्र कारती की को पुत्रि देश सेना को एक पार अवश्य देख लेना चाहिए नहीं अब तो स्वामी प्रस्थान का देवाले अब मेरी रही सही आशा भी मिखर रही है भक्ति की शक्ति अनन्थ है जो भक्त अपने इश्ट पर पूर्ण विश्वास रखते हैं इश्वर उन्हें विप्रीत से विप्रीत परिस्थिती से भी उबार लेते हैं झाल